हाँ जी, तो थ्री मंथ्स के इंतजार के बाद मैं फाइनली आप सब लोगों के सामने लेके आ चुका हूँ अपना second technical analysis workshop for 2024। इस 10 घंटे के वर्कशॉप में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप तरीके से समझाऊंगा कि स्टॉक चार्ट की रीडिंग कैसे करी जाती है, Price Action को कैसे समझा जाता है, मोमेंटम को कैसे जज किया जाता है। हम आगे बढ़ें और समझे डिटेल में इस वर्कशॉप के बारे में। उसके पहले मैं आपको तीन बातें समझाना चाहता हूं। नंबर वन, ये जो वर्कशॉप है यार, ये हंड्रेड परसेंट practical है from the very first minute. मतलब मैं, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं आपको बताने में कि मार्केट इतनी बजे ओपन होता है, मार्केट का डेली टर्नओवर ये है, मार्केट का चेयरमैन ये है, वो है, ये सब चीजों से कुछ नहीं होता, ठीक है। वो सब आप ऑलरेडी थ्योरी में बहुत अच्छे से पढ़ के आते हो। तो there will be hundred percent practical workshop from the very first minute, will be absolutely no bullshit. Number two is everything will be covered from scratch. तो अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है, आपको सर मुझे पता ही नहीं है कि स्टॉक चार्ट को कैसे पढ़ा जाता है, तो दिस इज फॉर यू। मुझे बेसिक पता है, मैं कुछ हफ्तों से, कुछ महीनों से, कुछ सालों से खुद चार्ट पढ़ के स्टॉक्स निकाल के ट्रेड कर रहा हूं। क्या मैं आपके वर्कशॉप में आऊं? Not required at all. क्या ये ट्रेडिंग वर्कशॉप है? बिल्कुल भी नहीं, ये स्टॉक चार्ट रीडिंग वर्कशॉप, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि as a student of finance आप सब लोगों को बेसिक स्टॉक चार्ट की रीडिंग करते तो आनी ही चाहिए, ठीक है, so that you can club your fundamental with your technical analysis knowledge. मतलब एक बेसिक फाउंडेशनल और practical नॉलेज होना चाहिए। तो हर चीज हम बिल्कुल बेसिक और स्क्रैच से कवर करेंगे। नंबर थ्री जो बहुत इंपॉर्टेंट है, यूजुअली लगता है प्राइस देख के आपको भी ऐसा लगेगा कि यार इसने ये तीन दिन का वर्कशॉप होगा, थर्ड डे पर you know he will come and sell some big course. ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है ब्रो, ठीक है। There will be no up selling at all. जो भी होगा ये दस घंटे के वर्कशॉप में ही होगा and this will be end of it, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। तो हम क्या-क्या चीजें सीखने वाले हैं, what all things which will be learning, ठीक है। तो नंबर वन, किसी भी चार्ट को कैसे रीड किया जाता है, कैसे पढ़ा जाता है और कैसे समझा जाता है। मुझे कैसे पता चलेगा कि इस समय मार्केट में मेरे स्टॉक का प्राइस जो है वो स्ट्रेंथ में चल रहा है या वीकनेस में चल रहा है। अगर मुझे समझना है कि लोग मेरे स्टॉक को ज्यादा से ज्यादा खरीद रहे हैं या ज्यादा बेच रहे हैं, तो वो मैं कैसे समझ पाऊंगा। ये सब चीजें अपन यहां पर कवर करेंगे। Apart from that we'll understand, हम समझेंगे प्राइस पैटर्न्स को समझेंगे, चार्ट पैटर्न्स को समझेंगे, ठीक है, कि प्राइस अलग-अलग तरीके से कौन से पैटर्न्स बनाते हैं, उनका practical use क्या होता है। चार्ट पैटर्न्स होते हैं, कैंडलस्टिक पैटर्न्स होते हैं, उनका यूज क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है, कैसे जज करा जाता है। एक फ्रेमवर्क तो होना चाहिए ना दिमाग में। आप ऐसा कैसे बोल दोगे कि कोई स्टॉक है वो हाई मोमेंटम स्टॉक है या कोई स्टॉक है वो लो मोमेंटम स्टॉक है, ठीक है। How would you say that? तो उसके लिए अपन समझेंगे चीजों को। मैं आपको बताऊंगा कि हम Price Action के थ्रू एक परफेक्ट एंट्री कैसे प्लान करते हैं स्टॉक के अंदर, जो टेक्निकली सबसे परफेक्ट एंट्री हो सकती है उस पर्टिकुलर स्टॉक में। और ये सब चीजें हम लोग साइकोलॉजी और Price Action के बेसिस पे समझेंगे। इसका कोई फॉर्मूला या कोई ये मैजिक पोर्शन नहीं है, यूजुअल ह्यूमन बिहेवियर है, हम उसे समझने की कोशिश करेंगे। हम समझेंगे कि लॉजिकल टारगेट और स्टॉप लॉस कैसे सेट करा जाता है। ठीक है, आप बाय एंट्री तो बता रहे हो, लेकिन भाई ये बताओ कि कहाँ पर एग्जिट करना है, कहाँ पर टारगेट है मेरा और कहाँ पर मेरे को एग्जिट करना है अगर मैं लॉस में चला जाता हूँ तो मेरा स्टॉप लॉस क्या है, मुझे ये भी चीज़ तो समझाओ। ठीक है, इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एक डिफाइंड exit strategy. आप सब लोगों को पता है, कई लोगों को पता होगा सर फ्लैग चार्ट है, फ्लैग है, कप एंड हैंडल है, inverse you know head and shoulder है, everything is good, but how would you have a defined और how would you take an exit? आप एग्जिट कैसे लोगे? क्या आपका टारगेट मीट हो गया आठ परसेंट का तो आपको एग्जिट ले लेना चाहिए, या आपको स्टॉक में एग्जिट हमेशा मोमेंटम के बेसिस पे लेना चाहिए? ठीक है, ये सब चीज़ें अपन बहुत डेप्थ में आज समझने वाले हैं, मतलब आज ये ना वर्कशॉप में समझने वाले हैं। और इन सबको सीखने के लिए मुझे जो भी टूल्स लगते हैं, इन सबको प्रैक्टिकली चार्ट रीड करने के लिए जो टूल लगता है हम यूज करेंगे उसमें trading view, which is one of the world's best charting software. मैं आपको सिखाऊंगा कि वो क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है, और हमें क्या क्या, इसके लिए हमने पूरी एक बुकलेट भी रेडी करके रखी है आप लोगों के लिए। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैं ये समझूंगा कि मेरी कैपिटल जो है उसको मैं एफिशिएंटली कैसे एलोकेट कर सकता हूं और रिस्क कैसे मैनेज करते हैं। मतलब apart from reading the chart, अगर कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो प्रॉपर रिस्क रिवॉर्ड के साथ, प्रॉपर Capital Allocation के साथ स्टॉक में एंट्री करना चाहता है, वैसे समझना मैं ट्रेडिंग नहीं करता हूं, कभी कभार इधर उधर इक्का दुक्का कोई स्विंग ट्रेड ले लिया तो ले लिया, ठीक है। मैं एफ एन ओ तो बिल्कुल नहीं करता हूं, मैं जब जब एफ एन ओ करता हूं तब तब मेरे को लॉस होता है। मैं यूजुअली मोमेंटम ट्रेडिंग करता हूं, मोमेंटम इन्वेस्टिंग करता हूं, स्विंग ट्रेड्स लेता हूं। मैं स्टूडेंट्स को भी मना करता हूं कि आप लोगों को अभी अपने फादर मदर की हार्ड अर्न्ड मनी से ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए, ठीक है। अभी पहले सीख लो, समझ लो, बहुत टाइम मिलेगा, ठीक है, आप लोगों को पैसा कमाने का। मार्केट कल बंद नहीं हो रहा है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना यार, वो है एक 110 साल पुरानी Gann theory. आप समझना, इसको मैं पर्सनली यूज करता हूँ मेरी इन्वेस्टिंग में, इसको मैं पर्सनली यूज करता हूँ जो भी ट्रेडिंग में करता हूँ थोड़ी बहुत उसमें, ठीक है। And it has changed the game for me, तो definitely I am hundred percent sure कि आप लोगों के लिए भी गेम चेंजर साबित होगा, ठीक है। आप कभी गूगल सर्च करके देखिएगा कि Gann theory क्या होती है। Apart from that will be having a trade validation checklist, मतलब हम एक फ्रेमवर्क में आके स्टॉक में एंट्री या एग्जिट लेंगे। हमको पता होगा कि हमारे स्टॉक में ये चार पाँच छः छः सात आठ चीजें होना चाहिए, उसके बाद ही मैं एक चेकलिस्ट जब पूरी चेक हो जाएगी उसके बाद ही मैं बाय करूंगा। I will also be providing you the reading material. हमारा रीडिंग मटेरियल कुछ seventy to hundred pager reading material होगा जो आप वर्कशॉप के दौरान, वर्कशॉप से पहले, वर्कशॉप के बाद में पढ़ सकते हैं और उससे बेनिफिट ले सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हंड्रेड परसेंट practical workshop है, तो किसी भी चीज़ से ज़्यादा मुझे आप लोगों का पैशन चाहिए होगा towards capital markets and towards learning how to read chart effectively. इसके अलावा एक चीज़ और रहेगी, Lifetime WhatsApp group और व्हाट्सएप community जो है रादर अपनी, उसके अंदर आप का एक्सेस रहेगा, so that you can share your learnings with each other, that is for the people. कब होगा सर ये?
ये तीन दिवस होगा सर, तीन अलग अलग दिन होगा। नंबर वन, पहला Session जो होगा वो twenty third of June upcoming Sunday को होगा, from ten A M to two P M, चार घंटे, ठीक है। दूसरा Session जो होगा वो Tuesday को होगा, 25th ऑफ जून, शाम को साढ़े आठ से साढ़े दस बजे तक, ये दो घंटे का होगा, चार और दो हो गए छः। Session नंबर तीन जो है वो नेक्स्ट Sunday होगा, ये अपकमिंग Sunday के बाद वाले Sunday thirtieth June of June को ten A M to two P M, ये हो गए पूरे पाँच घंटे, टोटल मिला के हो गए कि टेन आवर्स। फिर देखो मेरा तो हंड्रेड परसेंट ये एक ओपिनियन रहता है कि as a student of finance अपने को चार्ट रीडिंग करते हैं तो आना ही चाहिए। ट्रेडिंग करना नहीं करना, करना है नहीं करना है, वो सब आपकी बुद्धि और आपके विवेक के ऊपर है। मेरी तरफ से तो मना रहता है हमेशा ट्रेडिंग करने का, बट प्रैक्टिकली तो समझ में आना चाहिए कि चल क्या रहा है मार्केट के अंदर। कोई मेरे सामने चार्ट खोल दे, सीएनबीसी पे चार्ट है, मेरे को पता ही नहीं कि क्या चल रहा है, ठीक है। तो ऐसी हालत नहीं होनी चाहिए, that is the last thing which we want, ठीक है। इसीलिए एक साल की रिकॉर्डिंग भी इसकी आपके पास अवेलेबल रहेगी, सो that अगर आपको फिर से देखना हो तो आप फिर से देख सकें। प्राइसिंग स्टूडेंट फ्रेंडली प्राइसिंग रखा गया है इसका, कभी भी इसका प्राइस इससे ज़्यादा हम लोगों ने बढ़ाया नहीं है, ना अभी हम लोगों की कोई ऐसी मंशा है इस बार भी। बहुत ही रीजनेबल और बहुत ही you know optimally priced है। आ, एक लिमिटेड सीट्स अवेलेबल है। रीज़न हमारे पास जूम की रिस्ट्रिक्शन है that we have only you know 400-500 people participant limit in Zoom, तो लिमिटेड सीट्स हैं यार। 23rd ऑफ जून से वर्कशॉप स्टार्ट हो रहा है, आप फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक पे क्लिक करके रजिस्टर कर दो, और मैं आपसे मिलता हूँ 23rd ऑफ जून को सुबह 10 बजे, साथ में सीखते हैं स्टॉक चार्ट कैसे रीड करते हैं। I am waiting for you, फटाफट नीचे जाओ, रजिस्टर कर लो, लिमिटेड सीट्स है, फिर बोल रहा हूँ। Bye bye.